Hello everyone, welcome to back my channel. देखिए फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम plozo की cutting एंड स्टिचिंग सीखेंगे। तो देखिए उसके लिए देखिए मैंने इस तरीका से एक फैब्रिक लिया है, जिसे देखिए गाइस हमने फोर फोल्ड कर रखा है। ये देखिए फोर फोल्ड फैब्रिक है गाइस, इस तरीका से देखिए। तो देखिए गाइस इस फैब्रिक का देखिए मैं मेजरमेंट, पहले तो देखिए हमने इसकी चौड़ाई जो है देखिए फ्रेंड तेरह इंच ले रखी है, ये देखिए। और इसकी जो लेंथ है, लेंथ देखिए हमने इसकी बीस इंच ले रखी है। और देखिए गाइस मैंने इसे फोर फोल्ड कर रखा है, तो आप भी देखिए इसको अगर इसी तरीका से बनाए तो आप भी देखिए फोर फोल्ड करके देखिए इसका मेजरमेंट नापें। देखिए फ्रेंड पहले तो देखिए हम जो ऊपर से है देखिए कमर के लिए देखिए मैं दो इंच ले रही हूँ इलास्टिक के लिए। तो देखिए हम इस तरीका से दो दो इंच पर टिक करेंगे इस प्रकार से हमें देखिए। अब देखिए हम इसको यहाँ से सीधा कर देंगे। ये देखिए ये हमारी यहाँ से देखिए हमारी इलास्टिक जाएगी। तो ये देखिए अब हम नीचे से एक इंच लेंगे फोल्डिंग के लिए, देखिए इस तरीका से। अब यहाँ से हम इस लाइन को देखिए इस तरीका से हम इसको मिला देंगे इस प्रकार से। अब देखिए फ्रेंड हम देखिए कमर का नाप लेंगे। तो देखिए कमर जो देखिए बच्चे की है गाइस वो देखिए चौबीस इंच है, तो देखिए चौबीस का चौथाई भाग लेना है हमें गाइस। तो देखिए इसका छह इंच आएगा और हमें इसमें एक डेढ़ इंच देखिए गाइस लूजिंग रखनी है, तो ये हम साढ़े सात इंच पर इस तरीका से देखिए हम टिक करेंगे यहाँ पर इस तरीका से साढ़े सात पर। अब हम यहाँ से देखिए आसन के लिए देखिए गाइस नाप टिक लगाएंगे। तो देखिए गाइस आसन जो है देखिए हम नौ इंच पर इस तरीका से देखिए नौ इंच पर रखेंगे। तो देखिए इस तरीका से हमने नौ इंच पर एक मार्क किया है। और देखिए फ्रेंड हम हाफ इंच इसमें सिलाई के लिए रखेंगे। तो देखिए हमने साढ़े नौ इंच पर एक टिक किया है। अब देखिए हम इसको यहाँ से इस प्रकार से हम इसको लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर यहाँ पर देखिए गाइस हमें इससे देखिए दो इंच एक्स्ट्रा रखना है, एक या दो इंच। तो देखिए यहाँ से हम साढ़े नौ इंच पर देखिए किस तरीका से टिक करेंगे। और देखिए इसकी जो मोहरी है हम इसकी मोहरी देखिए आठ इंच रखेंगे इस तरीका से। तो देखिए अब हम यहाँ से इसको इस प्रकार से हम इसको मिला देंगे। और देखिए यहाँ से हमें आसन के लिए इसमें इस तरीका से देखिए हम गोलाई दे देंगे इस प्रकार से। अब देखिए हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है गाइस। अब रखते हैं। तो देखिए फ्रेंड अब हम देखिए इसकी cutting करेंगे। देखिए हमें अपने टिकों पर इसी तरीका से cutting करते जानी है। अब हम इस तरीका से इसको कर लेंगे और यहाँ से इसको, और ये जो हमारी बंद साइड है अब हम इसको यहाँ से ओपन कर देंगे।
देखिए इस तरीका से अब हमारे देखिए plozo की देखिए गाइस cutting हो चुकी है। देखिए हम यहाँ से उल्टा रखेंगे, पलटेंगे और देखिए एक को हम इस तरीका से रखेंगे। एक को पहले तो हमें देखिए पहले वाले को हमें पार्ट को सीधा रखना है, दूसरे को हमें इस तरीका से उल्टा उसी पर रख देना है। अब देखिए हम यहाँ से पहले तो आसन जोड़ेंगे, यहाँ से हम एक सिलाई देंगे और एक सिलाई हम यहाँ से देंगे। हमने यहाँ से दोनों साइड देखिए सिलाई लगा ली है। अब हम यहाँ से नीचे से इसकी मोहरी बनाएंगे। इस तरीका से हमें इसको इस प्रकार से देखिए हमें पलटते जाना है। इस प्रकार से हम इस पर एक सिलाई दे देंगे और सेम इसी तरीका से हमें इसे भी बनाना है, इसी तरीका से पलटना और इस पर भी हम सिलाई दे देंगे। हमने यहाँ से इसकी मोहरी बना ली है। अब हम इसके आसन जोड़ेंगे। तो पहले हमें इस तरीका से इसको इस प्रकार से हम इसको करेंगे यहाँ से इस तरीका से, और हम यहाँ से इस प्रकार से इसके आसन जोड़ेंगे। इस तरीका से हमें एक सिलाई दे देनी है। इसे देखिए ठीक से करके यहाँ से इस तरीका से हम इसका आसन जोड़ देंगे। से आसन को फोल्ड कर दिया है। अब हमें यहाँ से इस तरीका से एक बार देखिए हम इस तरीका से फोल्ड करेंगे और एक बार हम इस तरीका से यहाँ से फोल्ड करते जाएंगे इस तरीका से। ये फोल्डिंग देखिए आप अपनी इलास्टिक की चौड़ाई के हिसाब से करना। अगर आपकी इलास्टिक एक इंच की है तो देखिए आप यहाँ से डेढ़ इंच इसको इस तरीका से डेढ़ इंच आपको देखिए यहाँ से छोड़ना है ताकि हमारी इलास्टिक अच्छे से फिट हो जाए इसमें। तो देखिए हम इस तरीका से हमें करते जाना है। बस हमें यहाँ से इतना स्पेस छोड़ देंगे हम डेढ़ इंच का करीबन, जिसमें इस यहाँ से इलास्टिक चली जाए। हमें पूरे राउंड में इसको सिलाई दे देनी है। पूरी घेरे में सिलाई देखिए चला ली है और यहाँ से हमने इसको ओपन रखा ताकि हमारे इसमें यहाँ से इलास्टिक जाए। और हमने यहाँ से देखिए एक इलास्टिक ले ली है, जिसकी देखिए मैं आपको लंबाई बता दूँ। हमने देखिए इसकी लंबाई अठारह इंच ले रखी है। आपको कमर के हिसाब से लेनी है। आपको कमर से चार पाँच इंच इलास्टिक को देखिए कम लेना है। तो देखिए हमने इसकी इलास्टिक की लंबाई अठारह इंच ले रखी है। अब हम इसे सेफ्टी पिन की सहायता से इसमें से यहाँ से इसको डालेंगे इस तरीका से। यहाँ से हम इसको इस तरीका से एक एक के ऊपर एक रखेंगे और यहाँ से देखिए हम चार पांच सिलाई देखिए पक्की कर देंगे यहाँ से, ताकि ये ओपन ना रहे। और फिर हम इसे अंदर करके ये जो ओपन है हम इसको भी यहाँ से स्टिच कर देंगे, इस पर सिलाई दे देंगे। हमारा बेबी plozo फ्रेंड बन के रेडी हो चुका है। फ्रेंड अब आप भी बनाइए, ट्राई कीजिएगा इस। और कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट में जरूर पूछना। और फ्रेंड वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना और चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.